तो कोरोना की वैश्विक महामारी से दुनिया जूझ रही है। अजमेर के अंदर भी हालात विकट हैं। कई जगह से आज ऐसी ऐसी खबरें हैं जहां कालाबाजारी की सूचनाएं हमको मिली थी। हालांकि रसद विभाग ने अब उसके लिए पूरी तैयारी भी कर ली है और मुख्यमंत्री ashok gehlot ने प्रदेशवासियों से जो अपील की थी उस अपील का असर भी नजर आने लगा है। यूनाइटेड अजमेर संस्था ने गरीब असहाय लोगों को खाना वितरित करना शुरू कर दिया है। रोज़ तकरीबन पाँच हज़ार लोगों को ग्राउंड पर जाकर ये संस्था खाना खिला रही है असहाय लोगों को, गरीब लोगों को। और इस संस्था को सहयोग इस वक्त आ, कर रही है लघु उद्योग भारती संस्था, सदगुरु ग्रुप। ये वो संस्थाएं हैं जो इस यूनाइटेड अजमेर को फंड दे रही हैं, सहयोग कर रही हैं किसी ना किसी तरीके से, जिससे कि जो खाना है, भोजन है, वो गरीब लोगों तक ग्राउंड के ऊपर पहुंच पाए। और इसी पे ऊपर ज़्यादा बातचीत के लिए हमारे सहयोगी वहाँ पर मौजूद हैं। अध्यक्ष हैं लघु उद्योग भारती के सीए अजीत अग्रवाल, वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। उनसे हम बातचीत कर लेते हैं कि कैसे उनकी संस्था ग्राउंड पर जाकर सहयोग कर रही है, क्या सहयोग हो रहा है। अजीत साहब, MTTV INDIA पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगा कि क्या आप किस तरीके से कोरोना महामारी में लोगों को सहयोग पहुंचा रहे हैं। मुख्यमंत्री की अपील थी, ग्राउंड पर किस तरीके से जा रहे हैं और कौन-कौन से लोग आपके साथ क्या सहयोग दे रहे हैं, आपको किस प्रकार का सहयोग आप लोगों तक पहुंचा रहे हैं?
20 और 21 मार्च की बात है, जब 22 तारीख को जनता कर्फ्यू की बात सामने आई थी और कुछ एक प्रदेशों में कर्फ्यू की बातें हो रही थी, उसी दरमियान जब मुख्यमंत्री जी की बैठकें हुई तो उसके अंदर भी ये निर्णय लिया गया कि राजस्थान में भी 31 मार्च तक कर्फ्यू लगाया जाएगा। <clears throat> कर्फ्यू लगने से सबसे बड़ी चिंता का विषय जो आता है वो समाज के उस तबके से आता है जो रोज़ कमाते हैं और रोज़ खाते हैं। कर्फ्यू लगने के बाद में ऐसी स्थिति है कि ऑटो चलाने वाले, रिक्शा चलाने वाले, दिहाड़ी करने वाले, जो समाज का यह वर्ग है, इनके लिए एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है कि किस प्रकार ये रोटी कमाएंगे और किस प्रकार ये खाना खाएंगे। उस मुहिम के तहत प्रशासन की चिंता, प्रशासन के इंतज़ामात और उन सब में एनजीओज़ की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है और उस भूमिका के तहत ही प्रशासन के साथ मिल कर के कीर्ति जी पाठक ने संपर्क किया कि यूनाइटेड अजमेर इस मुहिम को लेना चाहती है कि इस संकट की घड़ी में अजमेर में कोई भी व्यक्ति भूखा ना सोए, ऐसा एक स्वप्न लेकर के और काम करना चाहते हैं।
बहुत ही विकट परिस्थिति थी और बहुत ही संकट का समय था और बहुत ही चिंता भी थी कि इतना बड़ा काम कैसे हो पाएगा।
देखिए, MTTV INDIA की मुहिम है ये कि अच्छाई की मार्केटिंग जो जो कर रहा है ऐसी महामारी के दौरान उन लोगों को हम दिखाएं। अच्छाई की मार्केटिंग नाम से हमने ये कैंपेन शुरू किया है, जिसमें हम तमाम उन लोगों के बारे में आपको बताएंगे जो ग्राउंड पर जाकर असहाय और गरीब लोगों की इस वक्त मदद कर रहे हैं। कोरोना महामारी के बीच में जिन लोगों के पास सहायता नहीं पहुंच रही है, वहां तक सहायता जो लोग पहुंचा रहे हैं उनको हम अच्छाई की मार्केटिंग के जरिए दिखा रहे हैं। अ, अजीत साहब, एक सवाल और है कि, कि ये तमाम जो सामग्रियां हैं वो कैसे पहुंच रही हैं, कौन-कौन से लोग हैं जो आपको इस वक्त सपोर्ट कर रहे हैं, डोनेट कर रहे हैं, कुछ कोई लोग फंड दे रहे होंगे या कोई लोग सवा-, अ, आपको सामान दे रहे होंगे, ये सब कौन-कौन से लोग हैं? अगर कुछ नाम हमारे पास आ सकें या किस तरीके से आप ये मैनेज कर रहे हैं उसकी जानकारी अगर दे सकें तो हम दर्शकों और प्रशासन तक इस बात को पहुंचा सकें।
जहाँ सबसे पहले आप कौन दे रहे हैं, तो जिसको पता लग रहा है, जिससे हम चर्चा कर रहे हैं, आगे होकर के मुक्त हस्त, मतलब जैसे हमारे तो वेद वाक्य ही यही है कि दो हाथ से कमाना है और हज़ार हाथ से खर्च करना है, तो वो चरितार्थ होते हुए देख रहा हूँ।
जी।
और बिना कहे जैसे पता लगता है, मेरे पास अपने आप फ़ोन आते हैं सदस्यों के, गैर सदस्यों के, कि हम इस मुहिम में जुड़ना चाहते हैं, हम एक बोरी आटा देना चाहते हैं, हम एक बोरी सब्ज़ी देना चाहते हैं।
जी।
तो हम तो बहुत बड़ी बात समझ रहे थे, लेकिन आज हमने तीन दिन इस पे कार्य किया और हमने लगभग लगभग पच्चीस हज़ार खाने का, खुराक का कमिटमेंट हमने ले लिया कि इतने लोगों को हम खाना खिला पाएंगे। और अभी ये कार्य जारी है और मुझे लगता है कि सहर्ष, सहज और सरल रूप से ये कार्य, ये यज्ञ हम कर पाएंगे।
अजीत साहब, चूंकि आप सीए भी हैं तो एक सवाल अभी मुझे लगता है कि पूछना लाजमी भी है आपसे। केंद्र सरकार ने आज एक घोषणा की है, इस कोरोना महामारी के दौरान लोगों को किसी आर्थिक मदद पहुंचाए पहुंचाई जाए, गरीब लोगों तक मदद पहुंचाई जाए, इसके लिए वित्त मंत्री सीतारमण ने जो पैकेज का ऐलान किया है, इसको आप किस तौर पे देखते हैं? क्या आ, इस महामारी से पैकेज जो आज ऐलान हुआ है मदद पहुंच पाएगी गरीबों तक? और क्या आ, इस महामारी के संकट से निकलने के बाद हम कहाँ खड़े होंगे? इस वैश्विक महामारी के दौरान बाद में अर्थव्यवस्था जो होगी, क्या उसको हम संभाल पाएंगे? वो कहाँ, किस, आप कहाँ पर देख रहे हैं उसको?
ये महामारी का समय है और ऐसा महामारी के समय पिछले 100-200 वर्ष के इतिहास में या पारिवारिक रूप से सुनी हुई या परंपरागत बातों में कोई भी इस प्रकार का इंसिडेंस हमारे ध्यान में नहीं है कि इस प्रकार की विशिष्ट परिस्थितियां उत्पन्न हुई हों।
जी।
अब ऐसी परिस्थिति में जहाँ सरकार का रोल आता है तो निश्चित रूप से अजमेर प्रशासन और माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा जन भोजन योजना चालू करके और कई राहत कार्य एक के बाद एक रोज़ घोषणाएँ हो रही हैं और उसी के साथ जो देश में हमारे आज प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में जिस प्रकार से काम हो रहा है, तो आज पूरा विश्व देख रहा है कि भारत काम कर रहा है, भारत आगे बढ़ रहा है, भारत विकास कर रहा है। और हमें विश्वास है कि जिस प्रकार से सरकारी स्तर पर कार्य हो रहे हैं, हम निश्चित रूप से इसे एक निश्चित समय अवधि में इस संकट से, इस आपदा से पार पा लेंगे।
जी।
और जिस तरह से ये एक आर्थिक व्यवस्था पे हमारी चोट हो रही है या आर्थिक हमारी व्यवस्थाएँ बिगड़ रही हैं, हमने जो बजट सोचे थे, जिन मदों पे खर्च होना था, हम वहाँ खर्च नहीं कर पाएंगे और इस आपदा से निपटने के लिए आज हमें वो खर्चा करना पड़ रहा है। तो निश्चित रूप से हमारी आर्थिक गति जो है वो हो सकता है कुछ पीछे आएगी, कुछ संकट हमारे सामने आएंगे, लेकिन इन सब चीज़ों के रहते हुए कुशल नेतृत्व के तहत हम इस संकट से पार पा जाएंगे, ऐसा मेरा विश्वास है।
अजीत साहब, चूँकि आप अजमेर से हैं, अजमेर में बहुत लोग आपकी, आपको फॉलो करते हैं, आपकी बात को मानते हैं और आप लघु उद्योग भारती अजमेर के अध्यक्ष भी हैं। तो एक चीज़ और है जो हमारे कैमरामैन, जो हमारे सहयोगी हैं, जो ग्राउंड पर इस महामारी के दौरान news reporting कर रहे हैं, कई ऐसी सूचनाएं हमारे पास आ रही हैं, कई खबरें हमारे पास ऐसी आ रही हैं, अजमेर के बहुत सारे व्यापारी कालाबाजारी इस वक्त कर रहे हैं। कालाबाजारी रुक नहीं रही है, व्यापारी कालाबाजारी कर रहा है, रसद अधिकारी, रसद की जो टीम है वो अपने हिसाब, अपने तरीके से कोशिश भी कर रही है। लेकिन मैं चाहता हूं कि आप अजमेर के नागरिक और एक लघु उद्योग भारती के अध्यक्ष होने के नाते आप अजमेर वासियों से आप एक अपील भी, व्यापारी जो अजमेर के हैं उनसे अपील भी एक कीजिए कि जो कालाबाजारी है ये कैसे भी करके रुक जानी चाहिए, क्योंकि ऐसी महामारी में कोई मुनाफाखोरी समझे, मुनाफा कमाने की सोचे, ये शोभा नहीं देता। और इसमें मैं चाहूँगा कि आप एक comment जरूर करें।
देखिए, इस बात के दो पहलू हैं। पहला तो जैसा आपने कहा कि व्यापारी वर्ग, लेकिन व्यापारी से पहले हमें उपभोक्ता को सजग होने की ज़रूरत है। आज हमारे पास में एक महीने का राशन, पंद्रह दिन का राशन, दो महीने का राशन हर समय घर में उपलब्ध रहता है। एक मध्यम परिवार में निश्चित रूप से ये उपलब्धता बनी हुई है। फिर ऐसी उपलब्धता के बने हुए हम किस प्रकार से जो है दोगुना चौगुना सामान खरीदना चाह रहे हैं, अपने घर को भरना चाह रहे हैं, तो हमें कुल मिला के तो एक महीना या दो महीने में ही तो सारी व्यवस्थाएं दुरुस्त हो जाएंगी। तो ना सिर्फ व्यापारियों को बल्कि उपभोक्ताओं को भी समझना है कि वे मुनाफाखोरी को बढ़ोतरी ना देवें।
जी जी जी
वे कोई भी दाम में सामान खरीदने को तैयार हो रहे हैं, दोगुना पैसा दे रहे हैं, चौगुना पैसा दे रहे हैं, तो ये तो हमारे हाथ की बात है। हम क्यों इतने, हमें हमें क्यों इतनी ज़ोर शोर से ख़रीदारी करनी चाहिए और क्यों मुंह मांगे पैसे देने चाहिए। निश्चित रूप से व्यापारी भाई और औद्योगिक भाई, आज हमारे सामने ऐसे उदाहरण है कि आज ग्राइंडिंग मिल्स वाले अजमेर के अंदर हैं जो आटा पीसने का काम करते हैं। आज उनसे हमने संपर्क किया तो उन्होंने यहाँ तक, राधे जी चोयल हमारे मित्र, उन्होंने यहाँ तक कहा कि इस कार्य के लिए जितना आटा चाहिए होगा मैं बिना कोई शुल्क के पीस करके दूंगा। अब आप बताइए कि रोज़ का आठ हज़ार आदमी का खाना बनना है, रोज़ का आपको इतना किलो, पाँच सौ किलो, आठ सौ किलो आटे की रोटी बननी है और आपके पास में उद्योगपति तैयार हैं कि वे बिना कोई कॉस्ट के, ना सिर्फ मुनाफा, बिना कोई एक रुपया लिए आपको काम करके देने के लिए तैयार हैं। तो इसलिए ऐसी बात नहीं है कि उद्योगपति जो है मुनाफाखोरी कर रहे हैं या कालाबाजारी कर रहे हैं। ये समाज का दोनों पहलू हैं और इसको हमें समझना चाहिए और समझ करके रोकना चाहिए।
बिल्कुल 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 अजीत अग्रवाल साहब, पूरे अजमेर के तमाम जो व्यापारी हैं, जो उद्योगपति हैं अजमेर के, वो सहयोग के लिए आगे आ रहे हैं, जिसमें चोयल साहब भी सहयोग दे रहे हैं, सदगुरु ग्रुप भी दे रहा है, आप भी दे रहे हैं, आपकी संस्थाएं, आपके ज़रिए से जो फंड आ रहा है, ये कहीं ना कहीं लोगों को, गरीब असहाय लोगों को मदद ज़रूर पहुंचा रही है ग्राउंड के ऊपर। हमें लगता है कि अच्छाई की मार्केटिंग जो मुहिम MTTV INDIA ने शुरू की है, इस मुहिम में हम आप जैसे ही लोगों के बारे में बताते रहें जो नीचे ग्राउंड पर जाकर गरीब असहाय लोगों को मदद कर रहे हैं, और हमको विश्वास भी है, हम MTTV INDIA के माध्यम से तमाम उन व्यापारियों को भी ये कहना चाहते हैं कि हमें आप पर पूरा भरोसा है कि आप ऐसी महामारी के बीच में मुनाफा मुनाफाखोरी से दूर रहेंगे, कालाबाजारी बिल्कुल भी नहीं करेंगे, आम जनता को सहयोग पूरी तरीके से प्रदान कर, प्रदान करेंगे। सी ए साहब, अजीत अग्रवाल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया MTTV INDIA से जुड़ने के लिए। तो अच्छाई की मार्केटिंग में हमारी कोशिश है कि हम आपको लगातार बताते रहें कि कहाँ कहाँ पर लोग, कौन-कौन सी संस्थाएं जाकर गरीब असहाय लोगों को खाना दे रही हैं, वितरित कर रही हैं, इस समय सैनिटाइज़र दे रही हैं, मास्क दे रही हैं।
Thank you.
तो अच्छाई की मार्केटिंग में हम आपको ऐसे ही बताते रहेंगे। ये मुहिम हमारी चालू रहेगी चौदह अप्रैल तक, जब तक कि लॉकडाउन करा है तब तक हम इस मुहिम को चालू रखेंगे। और जैसा कि मुख्यमंत्री ashok gehlot ने कहा है कि प्रदेश में कोई भी गरीब असहाय व्यक्ति, कोई भी इंसान इस समय भूखा नहीं रहना चाहिए, तो इस मुहिम के ज़रिए हम ऐसे लोगों को आगे लाना चाहते हैं और आप तक उनकी हकीकत भी पहुंचाना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि और भी जो व्यापारी हैं शहर के, और भी जो संपन्न व्यक्ति हैं शहर के अंदर, अजमेर वासी हैं, वो आगे आएँ, अपने आसपास में देखें कि कहीं पर भी अगर कोई असहाय व्यक्ति है जिसको खाने की ज़रूरत है या किसी और ज़रूरतमंद चीज़, चीज़ की आवश्यकता है, तो उस तक वो आवश्यकता पहुंचाई जाए। उसके साथ साथ आपको बता दें हम कि आज अजमेर कलेक्टर ने रसद विभाग को स्पष्ट तौर पे आदेश दे दिया है कि जो कालाबाजारी अभी तक हो रही थी वो कालाबाजारी अब पूरी तरीके से रुक जाएगी, क्योंकि उसके लिए एक व्यवस्था कर दी गई है। लगभग 25-35 वाहनों की हमारे पास में एक जानकारी आ रही है कि हर वार्ड के अंदर दो वाहन आएंगे और उन वाहनों के ज़रिए आप तक राशन और सब्जी की जो सामग्री है वो आप तक पहुंचाई जाएगी। तो उम्मीद करते हैं प्रशासन का ये जो कदम है ये कहीं ना कहीं मुनाफाखोरी और कालाबाजारी को रोकने में काम आएगा। MTTV INDIA की यही अपील है कि अच्छाई की मार्केटिंग, जो जो लोग काम कर रहे हैं इस वक्त, उनकी तमाम वीडियोस आप हम तक पहुंचाएं। अच्छाई की मार्केटिंग मुहिम के अंदर हम उन तमाम लोगों को, लोगों के बारे में आपको बताएंगे कि इस तरीके से धरातल पर जाकर ये लोग असहाय लोगों की इस वक्त मदद कर रहे हैं। आज के लिए केवल इतना ही।